आज की कहानी चतुर लोमड़ी की। तो चलिए शुरू करते हैं। एक जंगल में एक शेर रहता था। वह जानवरों को मारकर अपनी गुफा में लाता था। भरपेट मांस खाने के बाद बचा हुआ मांस गुफा में ही छोड़ देता था। कुछ दिनों के बाद मांस में से बदबू आने लगती थी। एक दिन एक भालू शेर से मिलने आया। वह गुफा में से आने वाली बदबू सहन नहीं कर सका। वह शेर से बोला, महाराज, आपकी गुफा में से बहुत बदबू आ रही है, आप इसे जरूर साफ करवाइए। ये सुनकर शेर को बहुत गुस्सा आया और उसने भालू को मार डाला। कुछ दिनों के बाद एक भेड़िया गुफा में आया। शेर ने भेड़िए से पूछा, क्या तुम्हें गुफा में से बदबू आ रही है? भेड़िए शेर को नाराज नहीं करना चाहता था, इसलिए वह बोला, नहीं महाराज, गुफा में से बदबू नहीं आ रही है, लेकिन इसमें तो अच्छी खुशबू है। शेर जानता था कि भेड़िया झूठ बोल रहा है। उसे बहुत गुस्सा आया, इसलिए वह भेड़िए के ऊपर टूट पड़ा और उसे मार डाला। इसके बाद एक दिन एक लोमड़ी शेर की गुफा में आई। शेर ने उससे पूछा, क्या मेरी गुफा में से बदबू आ रही है? लोमड़ी बहुत चतुर थी। लोमड़ी ने जवाब दिया, महाराज, मुझे बहुत जुकाम है, इसलिए मैं कुछ भी सूंघ नहीं सकती। शेर भला क्या कहता, लोमड़ी का जवाब सुनकर वह चुप रह गया। इस तरह लोमड़ी ने अपनी चतुराई से कठिन परिस्थिति से अपने को बचा लिया।